हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो सभी लोग? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। तो गाइज़ ये इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है फर्स्ट सेमेस्टर स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर स्टूडेंट्स जितने भी है उनका पेपर जो है वो अब होने वाला है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन है कि आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप पेपर जो है वो कैसे लिख सकते हो। यानी पेपर में टाइम कम रहता है और आपका जो वर्डिंग होती है वो ज़्यादा होती है। कोई आ, किसी को लिखना फास्ट आता है, किसी को नहीं लिखना आता है, कोई स्लो लिखता है। तो आज हम दोनों की बात करने वाले हैं, ठीक है। इसलिए आपने इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है और फटाफट आपने अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से कर सकते हो, ठीक है। टेलीग्राम भी ज्वाइन करना। सबसे पहले आपको ख्याल रखना है इस बात का कि इसमें सेक्शन जो होते हैं तीन सेक्शंस होते हैं, ठीक है। तीन सेक्शंस होते हैं, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी पड़ेगी। अगर हम सबसे पहले सेक्शन ए की बात करेंगे, उसमें आपको शॉर्ट आंसर आ जाएंगे, बी में आपको मीडियम आ जाएंगे और सी में आपको लॉन्ग आ जाएंगे, ठीक है। आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको सबसे पहले लॉन्ग आंसर लिखना होता है, ठीक है। लॉन्ग आंसर, ठीक है। लॉन्ग आंसर में आपको इलेवन क्वेश्चन, इलेवन मतलब मार्क्स मिल जाएंगे या एट मार्क्स मिल जाएंगे एक क्वेश्चन को, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी चाहिए, ठीक है। इसीलिए आपको सबसे पहले लॉन्ग आंसर करना चाहिए। जब भी आप पेपर स्टार्ट करोगे, लॉन्ग आंसर आपको सबसे पहले राइट डाउन करना है, ताकि जब मतलब कि जब हम स्टार्टिंग में पेपर लिखते हैं तो अच्छे से लिखते हैं, ठीक है। तो लेकिन जब लॉन्ग आंसर आप लिखोगे तो उसमें इलेवन मार्क्स है, तो अगर आप अच्छे से लिखोगे तो इलेवन में से इलेवन आपको मिल जाएंगे, इलेवन नहीं तो टेन और नाइन मिल जाएंगे आपको, ठीक है। और उसके बाद लिखना क्या है, उसके बाद डायरेक्टली लिखना है मीडियम आंसर। अब कहेगा कि सर आप बता दीजिए कि हमें पहले लॉन्ग लिखेंगे फिर मीडियम, तो यह ऊपर नीचे तो नहीं हो जाएगा? नहीं, आपको ऊपर लिखना है आंसर शीट पे सेक्शन सी लॉन्ग आंसर, ठीक है। बस फिर लिखना है क्वेश्चन नंबर जो वहाँ पर दिया हुआ था, चाहे क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, फोर्टीन है, जो भी लॉन्ग का है वो, तो सबसे पहले आपको वो थर्टीन लिखना है, उसके बाद डायरेक्टली आंसर लिखना है, ठीक है। उसके बाद मीडियम आंसर, मीडियम में आपको डायरेक्टली मीडियम में और होता है, वो मैंने पहले ही बता दिया था, उसमें और होता है, आर में आपको क्या करना है वो मैंने पहले ही बता दिया सब कुछ वीडियो में। उसके बाद लास्ट एंड में आपको करना क्या है, एंड में आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस करने होंगे, क्योंकि शॉर्ट आंसर में ज़्यादा लिखना नहीं होता गाइस, उसमें लिखना होता है ट्वेंटी टू थर्टी वर्ड्स, ज़्यादा कुछ नहीं लिखना, क्योंकि उसमें आपको एक मार्क्स या दो मार्क्स मिलते हैं। तो अगर वो अगर वो आपको कोई बता भी देगा या कोई आपको आइडिया आ जाएगा कि मुझे यहाँ पर वो था ये था, तो आप थोड़ा सा अंदाज़ा लगा सकते हो, लिख सकते हो, क्योंकि दोनों में से एक मार्क्स तो ज़रूर आएगा। लेकिन अगर आप लॉन्ग आंसर में जल्दबाजी करोगे तो आप हो सकता है पेपर गलत हो जाएगा। इसलिए मेरी सजेशन यही है, जब भी मैं पेपर लिखता था, क्योंकि मैंने फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम दे दिया है अल्हम्दुलिल्लाह, मार्क्स ठीक ही थे। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि जो आप करना चाहोगे वो मैं बता बता दूँगा कि आप पहले लॉन्ग लिखिए, फिर मीडियम और फिर आपको शॉर्ट लिखने होंगे, क्योंकि इससे फ़ायदा क्या है, टाइम भी बच जाएगा, आपकी हैंडराइटिंग भी अच्छी रहेगी, लॉन्ग आंसर में मार्क्स भी अच्छे मिलेंगे, ठीक है। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन चाहिए आ, मतलब कि अच्छी लगी तो आप इसको ज़रूर शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों में। तो यहाँ पर स्किल का मैंने ऑलरेडी आज आपका स्किल का एग्ज़ाम हो सकता है कोई कोई स्टूडेंट communication स्किल का, ये मैंने pdf अगर आपको चाहिए pdf तो ये आप यहाँ पर क्वेश्चन जो है वो आज इंशाल्लाह इन्हीं में क्वेश्चन आ जाएंगे। ये मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने ये अच्छे से पढ़ा होगा तो आप आराम से पास कर सकते हो एग्ज़ाम, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन छोटी सी आपके लिए हेल्प करने के लिए इन्फॉर्मेशन थी। अगर आपको आ, कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हो। दीजिए इजाज़त भाई को, अल्लाह हाफिज़।